कॉल वन नाइन एट हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो आ चैनल टेक मंजल तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं करने वाला हूँ unboxing और review firebolt की brand new smartwatch firebolt ring pro और इस watch की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें आपको password protection मिल जाती यानि कि दोस्तो आप pin code डाल के अपनी watch को unlock कर सकते हैं जो कि शायर पहली बार हो रहोगा इतने कम budget में और इस वीडियो में मैं आपको इसका डिटेल launch price बताऊँगा जो कि आज ये watch launch हो चुके और इसका best price description में मैंने दिया हुआ है और साथ ही साथ इसका डिटेल review दूँगा चाहे वो इसकी build quality और design हो watch का UI हो, app interface हो या फिर इसके health sensors की accuracy कैसी है सारी details बताऊँगा calling test से लेके pin code तक सब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा और आपको इसके बाद कोई bid out नहीं बचेगा दोस्तो अगर आपने अभी तक tech manzil को subscribe नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिए और bell icon पे all press कर दीजिए क्योंकि हम ऐसी latest budget products की unboxing review और giveaway और giveaway वीडियो सबसे पहले YouTube पे ले आते हैं और जित्ते भी products market में लाँच ओने वाल हो तो उनके deals और offers YouTube पे पोश्च करते रहते हैं और आप लोगों के लिए और amazing surprise है यानि कि दोस्तों EmbraneWise Rome और Defy Space Pro जो की market में launch होने वाली है उसकी वीडियो भी हमारे चैनल पे सबसे पहले आजेगी तो जरूर चैनल को subscribe करके bell icon प्रेस कर दीजिए ताक कि आपकी ऐसी amazing videos मिस ना हो तो unboxing से पहले जल्दी से box में कुछ features देखे तो जैसा आप इतर देख सकते हैं मैं आपको SPO2 monitoring, heart rate monitoring, multiple sports mode, pin lock मिल जाता है inbuilt games मिल जाती है दूसरी साइट पर आपको दिख जाएगा इसका 1.75 inches का amazing touch display Bluetooth calling आपको मिल जाएगी 320 x 385 का pixel resolution जो की मैं आपको detail में दिखाऊँगा की कैसी इसकी display की quality IP68 की water resistance, smart notification और ऐसे काई सारे amazing features आपको पीछे भी दिख जाएगे और अगर बात करूँ MRP की तो जैसा आप इतर देख सकते है इसकी MRP 10,000 रुपे है लेकिन दोस्तों मैं आपको advance में बताना चाहूँगा कि ये watch almost 65% discount पे लाँच विया है तो जैसा आप देख सकते हैं टॉप पे हमें जिख जाती है Firebolt Ring Pro जिसको हम आगे detail में discuss करेंगे आगे अगर box contents देखे तो सबसे पहले आपको इसमें manuals वगेरा मिल जाएगी Firebolt की तरफ से अंदर आपको subscriptions मिल जाएगी काफी सारी apps की जिनको आप देख सकते हो और एक साल की warranty card भी मिल जाएगा आपको Firebolt की तरफ से और warranty से आद है एक बहुत ही amazing app जिसका नाम है WeVouch और दोस्तो जैसा आप जानते हैं आपके घर में अलग-अलग products होगे और अलग-अलग products की warranty 20 claim करने के time बहुत problem आती है आपको अलग-अलग toll free numbers पे call करना पड़ता है invoices fade हो जाती हो और ऐसे कई सारी problems के solution आपको दे देती है WeVouch app इसका link मैंने description में दिया हूँ और उसे आप पे जाके अगर आप register करते है Tech Manzil code उसकरके तो आपको 5 complaint tickets फ्री मिल जाएगी quality मिल जाएगी जिससे आपकी ये cable काफी लंबा चलेगी तो दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे आगे मेरे पास main product जो कि Firebolt Ring Pro जैसा आप देख सकते हैं काफी premium look है smart watch की right में आपको metallic body मिल जाएगी एक round button मिल जाएगा back side में आपको glass back मिल जाएगी जो की काफी अच्छी लग रही है इधर आपको सारे sensors magnetic charging port और firebolt की branding दिख जाएगी दूसरी side आपको plain finish और speakers मिल जाएगे इस watch के क्योंकि है calling smart watch है और जैसा आप front पे देख सकते हैं straps की quality बहुत ही ज़्यादा जबरदस है बहुत soft straps हैं और आप easily इनको replace कर सकते है sliding straps के through around 22mm के straps इसमें चल जाएगे जो की काफी अच्छी बात है अगर बात करें इसके amazing display की तो जैसा आप देख सकते हैं इसमें आपको 1.75 inches का amazing display मिल जाएगा जो की थोड़ा curved glass में आ जाता है जो की काफी अच्छी look दे रहा है इसको और से पहले अगर बात करूँ इसके display की quality की तो बहुती ज्यादा amazing display लग रहा है दोस्तों काफी ज्यादा premium look आ रही है curved glass की वज़े से और सबसे अची बात यह है कि bezels बहुती ज्यादा minimal है smart watch में और एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा 320 x 385 का pixel resolution इतने कम price पर मिलना काफी ज्यादा अच्छा look provide कर रहा है और आपके जो watch faces है वो बहुती ज्यादा उभर के आएंगे आपकी smart watch में तो दोस्तों watch को connect करने के लिए आपको अपने phone में कर लूँगा और within seconds यह pair हो गई है जैसा आप देख सकते हैं टॉप पर आगी है pairing request यानि कि दोस्तों आप अगर इसकी Bluetooth calling से pair करना चाते है तो आपको simply pair and connect पर क्लिक कर लेना है जोगी काफी अची बात है ज्यादा तर आपस में आपको खुद जागे करना पड़ता है लेकिन यहाँ पर इसमें खुद ही request आगी है और हमने इसको pair कर लिए directly इसके Bluetooth calling के function के लिए तो मेरा Bluetooth स्मार्टवाच के साथ connect होगे और मैं easily इसमे calling कर सकता हूँ और music भी प्ले कर सकता हूँ तो उसका live demo में आपको जल्दी से दिखाऊंगा और बहुत ही ज्यादा अच्छा काम किया fireboard में watch faces के मामले में काफी ज्यादा deep blacks और bezels तो इस smart watch में बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहे और आगे अगर बात करें तो जैसे ही आप ऊपर swipe करेंगे यहाँ पर आपको notifications दिख जाएंगी जैसे ही आप नीचे swipe करेंगे यहा जादतर smart watches में नहीं मिलता तो यहाँ से आप easily अपने password को set कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं अगर password एंटर करू चार बार 9 तो यह मेरा password सेट होगे और आपकी smart watch काफी ज्यादा secure हो चुकी है अब आगे watch UI की बात करें तो जैसे ही आप left swipe करेंगे चल्दी से आपको इसका calling demo दिखा देता हूँ तो जैसे आपने देखा यहां से आप volume increase और decrease कर सकते हैं आपने आपको mute कर सकते हैं और call को end करने के लिए simply आपको call end का button दबाना है तो काफी ज्यादा easy to handle है इसका calling feature और इसके speaker का भी live demo मैंने आपको दिखा दिया है और इसके UI के core unique बात में आपको बताना चाहूँगा कि left swipe करके आपको split screen मिल जाएगा जहाँ पे आपको additional shortcuts मिल जाएगे weather से लेके छोटे मोटे shortcuts, exercise, smartphone, सारे features यहाँ पे दिख जाएगे और pedometer को access कर सकते है, sleep monitoring, heart rate monitor, oxygen monitor और यहाँ पे आपको exercise mode दिख जाएगे जिसमें आपको up to 25 sports mode मिल जाएगे जो की काफी decent है और सबसे अची बात यहाँ इसमें आपको swimming mode भी मिल जाते है जिसको आप IP68 water resistance की वीज़े से लोटे मोटे splashes को बरदाश कर सकते हैं और कुछ देर पा camera shutter मिल जाएगा, music player मिल जाएगा, young bird और 2048 जैसी games मिल जाएगी जिसको आप time pass के लिए खेल सकते हैं जैसा आप देख सकते हैं और काफी जादे easy to access रहेंगे सारे modes आपकी watch में अगे अगर बात करें तो नीचे हमें दिख जाएगा इसका notice यानी messages और notifications का part उसके बाद alarm set करने की option मिल जाएगी stop watch countdown और reset power off की option मिल जाएगी तो एक बात मैंने notice किया कि इसका जो menu इसमें आपको अलग से settings की option मिल जाएगी जो काफी different चीज़े और इससे पहले मैंने किसी smart watch में नहीं देखा और यहाँ पर अगर brightness की बात करें तो मैंने इसकी brightness काफी जादा कम किय हुई है और मेरे हिसाब से outdoors में आपको कोई problem नहीं आएगी काफी जादा sufficient brightness इसकी find my phone और about की option आपको end में मिल जाएगी और नीचे जैसा आप देख सकते है menu style को आप adjust कर सकते है जैसा भी मैंने list किया हुआ है तो आप इसमें grid menu कर सकते हैं जिसमें आप वापस crown को use कर सकते ह काफी ज्यादा easy to handle है यह वला menu भी तो overall दोस्तों इसका watch UI काफी ज्यादा decent है working crown की वजह से बहुत ही ज्यादा easy access मिल जाता है smartwatch में आपको और साथ ही साथ दोस्तों calling से लेके मैंने आपको Bluetooth connectivity सारे features दिखा दिए और overall मुझे smartwatch का UI काफी ज्यादा पसंद आ है तो दोस्तों अगर बात करें SPO2 monitor की तो जैसा आप देख सकते हैं Oximeter में 98% दिखा है और smartwatch में 96% तो plus minus 2 का error है जो कि मैं ok ok काऊंगा दोस्तों वैसे भी मैं suggest करते हो कि SPO2 BP बगएर monitor करने के लिए आपको professional devices का use करना चाहिए और अब अगर बात करें steps calculator की तो जैसा आप देख सकते हैं मै इसको कई बार कह चुक हूँ और मैंने कई सारी वीडियो में इसका live review भी करके दिखा है जैसा आप जानते है दाफित आप में आपको first page पी सारे sensors की रीडिंग दिख जाएगी नीचे आपको outdoor running का भी feature मिल जाते है यानिकि दोस्तों in-app GPS को use करके आप outdoor running को भी track कर सकते हैं यहाँ पे आप और cards आड़ कर सकते हैं जैसी आप इदर इस icon पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको आपकी smartwatch की details दिख जाएगी जैसे की battery backup connected और यहाँ पे टॉप पे हमें दिख जाएगी इसके watch faces जो की 200 से भी ज्यादा cloud watch faces आपको मिल जाते हैं custom watch faces को भी आप सेट कर सकते ह notifications on करने का feature यानि की दोस्तों आपको major apps मिल जाएगी जिसमें आप notifications को on or off कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर alarm और shutter की बी option मिल जाती है favorite contacts को आप कर सकते हैं जिसको आप frequently call करते हैं नीचे आपको other settings में काफी सारे basic features मिल जाएगी जैसे की do not disturb, raise to wake और ऐसे कई सारे features यहाँ से कर सकते है, login वगेरा करने की भी जरूरत नीपरती, simply watch को connect करें और इस app को use कर लीजे, finally अगर बात करे conclusion की कि मुझे smart watch कैसी लगी इसके amazing budget में तो सबसे ची बात दोस्तों इसका password वाला feature जो है वो मुझे बहुत पसंद आया, आपकी security increase करता है, उसी के बाद आप बाकी features को access क कर पाएंगे, और next amazing चीज की बात करूँ तो दोस्तों इसका amazing display मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया, इसके जो watch faces है वो बहुत ही ज़्यादा amazing look provide करते है, इसके dark display में और काफी amazing है, इसके crown का experience आप काफी चीज़े कर सकते है, zoom in, zoom out, scroll कर सकते है, बहुत सारे features मिल जाते है और दोस्तों build wise भी smart watch बहुत जबर्दस है, speaker की quality मैंने आपको इस video में दिखा दीती, calling function आपको मिल जाता है, तो एक smart watch में दोस्तों इससे जाद आप क्या ही features चाहेंगे, अगर आप इस smart watch को buy करना चाहते है, तो जल से जल जाके नीचे दिये हुए link पे जाके click करिए, क्यो मंजिल को subscribe किये बिल्कुल मत जाएगा, क्योंकि ऐसी कई सारी latest smart watch की वीडियो में सबसे पहले YouTube पे ले आऊँगा, thank you दोस्तों